हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे youtubechaanel में। और अभी सुबह का गाइस मेरा सारा काम हो गया है और मैं नहा के पूजा भी कर ली हूँ और लंच बन गया है गाइस। और उसके बाद मैं अभी रेडी हो जा रही हूँ, जाना है मिष्टी को स्कूल से लेने के लिए। और मैं सुबह मिष्टी को स्कूल से छोड़ कर के आ गई थी गाइस सात बजे ही। आने के बाद सारा काम कंप्लीट करके और अभी दस बज गए हैं। अभी रेडी होकर मम्मी का खाना पैक करूँगी और उसके बाद लेके जाऊँगी मिष्टी को लेने के, फिर आ कर के फिर मिष्टी का ट्यूशन भी है, ट्यूशन करा के फिर मुझे जाना भी है गाइस। तो अभी साढ़े दस बजे तक उसको लेकर चली आऊँगी और उसके बाद उसका मैम आएगी ट्यूशन करने के लिए। और उसके बाद मैं मम्मी का खाना पैक कर दे रही हूँ। और गाइस आज मैं अपने हेयर को शैम्पू की हूँ, इसलिए मैं हेयर खोल के रखी हूँ, नहीं तो मैं तो ऐसे हेयर में खोपाई करके रखती हूँ हमेशा। अभी सुबह के दस बज रहे हैं और मैं जा रही हूँ मिष्टी को स्कूल से लेने। मेरा सुबह का सारा काम कंप्लीट हो गया है गाइस और मैं खाना भी ले ली हूँ मम्मी का। तो चलिए गाइस फिर मैं जा रही हूँ स्कूल, फिर मैं आपसे बाद में मिलती हूँ। तो गाइस मैं स्कूल आ गई थी, मिष्टी का छुट्टी हो गया था तो मैं लेकर के अभी उसको अभी मम्मी के दुकान जाऊंगी, वहाँ से फिर मम्मी के दुकान से मम्मी से मिलूँगी। उसके बाद खाना घर में रख दी थी। और गाइस ये मिष्टी के स्कूल के बगल में एक शीतला मंदिर है और वहीं से बस हम लोग जा रहे थे अभी। और उसके बाद अभी मम्मी के पास जाएंगे, फिर वहाँ पे मैं चाय पी लूँगी क्योंकि अभी घर में मैं चाय नहीं बनाई हूँ। और उसके बाद हम लोग को जाना है, मिष्टी के पापा भी आ जाएंगे थोड़ा देर में, तो हम लोग को फिर जाना है एक जगह। तो अभी कहाँ जाएंगे वो आपको पता चल जाएगा गाइज़। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मंदिर भी है, ये बस हम लोग आ गए हैं मम्मी के घर के पास। पहले हम लोग यहीं पे रहते थे गाइज़, पर अभी हम लोग दूसरी जगह भाड़े पे रहते हैं क्योंकि ये जो रूम में पहले हम लोग रहते थे बहुत ज़्यादा ही छोटा था गाइज़, इसीलिए मम्मी का दुकान आ गया गाइज़। ये मम्मी का दुकान है, छोटा सा ही दुकान है गाइज़, पर सामने मेन रोड पे ही दुकान है। और इसमें मम्मी बस चाय बेचती है और बिस्किट वगैरह और कुछ नहीं रहता है इसमें गाइज़। खाने का सामान नहीं करती मम्मी। और यहाँ गाइज़ मिष्टी बैठ के चिप्स खा रही थी। और ये, ये बैठी थी एक, एक भाभी है, मतलब हमारे घर के बगल में रहती है, तो मम्मी की दुकान में चाय पीने आई थी। उससे मिष्टी बात कर रही थी, चिप्स खा रही थी। बहुत अच्छी है, डेली आती है मम्मी से मिलने। और उसके बाद मैं मिष्टी के बैग में देख ले रही मैम क्या क्या होमवर्क मिला है। ऐसे फिर उसकी मैम फ़ोन की थी तो उसको बताना है, होमवर्क के बारे में बताना था, इसीलिए मैं सब चेक करके उसे फिर बता दूंगी। ऐसे वो नहीं आएगी, अगर होमवर्क नहीं मिला होगा तो कल आ जाएगी। और उसके बाद मैं सब देख करके रख दे रही हूँ बैग में। और अभी मम्मी घर में गई थी गाइस, यहाँ हम लोग मम्मी के मतलब हम लोग के घर में आ गए हैं। इसी घर में हम लोग पहले रहते थे गाइस। उसके बाद गाइस हम लोग घर चले गए थे, उसके बाद रेडी हो गए थे क्योंकि मिष्टी का ट्यूशन नहीं हुआ, मिष्टी पापा आ गए थे। और उसके बाद हम दीदी का घर आ गए थे गाइस। उसके बाद आने के बाद यहाँ नाश्ता दीदी बना के रखी थी क्योंकि घर में हम लोग नाश्ता नहीं किए थे। आए हैं तो यहाँ साढ़े ग्यारह बारह बज गया था गाइस, उसके बाद नाश्ता किया हम लोग बारह बजे। तो ये आलू का भाजी और पपीता का भाजी, रोटी और दही हम लोग के लिए नाश्ता था गाइस। तो आइए गाइस आप लोग भी हमारे साथ नाश्ता कर लीजिए। और उसके बाद हम लोग नाश्ता करने के बाद हम, मैं, दीदी और मिष्टी के पापा हम लोग रेडी होकर के दीदी के संग मार्केट जा, दीदी ऐसे अकेले ही जा रही थी तो हम लोग बोले हम लोग भी चलते हैं साथ में, तो दीदी के संग मार्केट गए क्योंकि दीदी को घर का राशन वगैरह सब्ज़ी वगैरह लेना था इसीलिए। और गाइस देखिए दीदी का मंदिर कितना सुंदर लग रहा है, दिवाली के समय दीदी बहुत अच्छे से सजाई थी मंदिर, तो मैं सोचा आप लोग को भी दिखा देती हूँ। और उसके बाद यहाँ पे आशीष भी अपने काम में जा रहा है तो वो भी निकल गया। उसके बाद हम लोग भी अभी मार्केट निकल जाएंगे। मिष्टी पापा बैठे हुए थे यहाँ क्योंकि दीदी बैग वगैरह पैक कर रही थी, बैग मतलब बाज़ार में ले जाने वाला। उसके बाद हम लोग यहाँ सीढ़ी से उतर गया। मिष्टी घर में ही है, देविका, मम्मी और मनीष सब घर में था। हम लोग तीन जने जा रहे थे। मिष्टी को लेके नहीं गए, नहीं तो क्या बाज़ार में बहुत ज़्यादा सामान लेना था, फिर परेशान करती इसीलिए। उसके बाद हम लोग यहाँ देविका को बाय कर रहे थे गाइज। उसके बाद हम लोग ऑटो में, यहाँ ऑटो में बैठ जाएंगे, ऑटो ले कर के फिर बाज़ार जाएंगे यहाँ से, क्योंकि बाज़ार पंद्रह मिनट का दूरी पे है, पंद्रह बीस मिनट तो पैदल नहीं गए क्योंकि ज़्यादा गर्मी भी था, धूप भी था, तो इसीलिए हम लोग ऑटो से ही चले गए। और ऑटो से क्या गाइस पाँच दस मिनट में पहुँच जाएंगे। तो उसके बाद हम लोग पहले, सबसे पहले हम लोग जाएंगे एक कपड़ा का शॉप में जाएंगे, कपड़ा लेना था एक मनीष के लिए, तो मनीष के लिए पैंट और टी शर्ट वगैरह लेना था, जीजा जी के लिए लेना था, तो पहले कपड़ा वगैरह ले लेंगे। उसके बाद हम लोग जाएंगे सब्जी मार्केट गाइस। तो यहाँ सब्ज़ी खरीद रहे हैं हम लोग। सब्ज़ी खरीदने के बाद और यहाँ पे हम लोग अभी दीदी मूली ले रही थी क्योंकि मूली का पराठा बनाना था। और मूली का पराठा गाइस बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है गाइस। आप लोग अगर रेसिपी जानना होगा तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा, मैं मूली का पराठा का रेसिपी आप लोगों के संग शेयर करूँगी गाइस कि मैं किस तरीके से बनाती हूँ। और बहुत ज़्यादा हम लोग लिए मूली क्योंकि हम लोग को बहुत ज़्यादा पसंद है गाइस मूली का पराठा। उसके बाद यहाँ पे मिष्टी के लिए मैं रबड़ ले रही थी, माथा मतलब चूल बांधने के लिए स्कूल के लिए वाइट कलर का। और उसके बाद लेने के बाद हम लोग यहाँ गए थे राशन दुकान में, दीदी मतलब महीने का जो सामान होता है घर का राशन वगैरह वो सब ले रहे थे। गाइस बहुत ज़्यादा सामान हो गया और दीदी अकेले ही आ रही थी, लेकिन हम लोग आ गए, नहीं तो बहुत ज़्यादा सामान था, सब खरीद के आए। तब तक यहाँ मम्मी घर में खाना बना के रख दी थी गाइस। तो खाने में मम्मी बनाई लंच में कड़ी और उसमें पकौड़ा वाली कड़ी और आलू का भाजी और राइस सब मम्मी बनाई है गाइस। और मम्मी का हाथ का कड़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, देखिए आप बहुत ज़्यादा। आपको रेसिपी जानना होगा तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा गाइस। तो मैं मम्मी से एक बार आप लोग को दिखा दूँगी कैसे मम्मी बनाती है। बहुत टेस्टी बना था। यहाँ मम्मी किचन में बैठ के बनाती है क्योंकि मम्मी खड़ा ज़्यादा देर नहीं रहने सकती है, इसीलिए एक टूल लगा के बैठती है बनाती है। राइस भी बना के रख दी थी गाइस मम्मी। और देवी का मम्मी का हेल्प कर रही थी क्योंकि हम लोग आए थे तो हम लोग भी थक गए थे, बहुत ज़्यादा लग देर लग गया था बाज़ार में गाइस। हम लोग को बहुत ज़्यादा सामान भी लेना था इसीलिए। और अभी आए हैं तो हम लोग चाय पी रहे, चाय पी के बैठेंगे थोड़ा देर, उसके बाद खाना बाद में खाएंगे।
और उसके बाद अभी हम लोग को खाना खाने के बाद गाइस अभी हम लोग सब मिलके ठेकुआ भी बनाना है, क्योंकि जो भैया का लड़का आया था बॉम्बे से, उसको मतलब चला जाएगा, कल का उसका टिकट है, तो वहाँ भेजने के लिए मम्मी बनाएगी। अब मिष्टी बहुत ज़्यादा ही बदमाशी करती है, यहाँ आने से देविका के संग बहुत ज़्यादा मारपीट करती है गाइस। देखिए अभी मिष्टी का थोड़ा देर बाद हेयर कट भी होगा गाइस, क्योंकि उसका हेयर बहुत ज़्यादा लंबा लंबा हो गया है और वो हेयर क्या कम से कम बांधती भी नहीं है, तो खोल के रखने से अच्छा नहीं लगता। तो मम्मी बोली कि इसका हेयर काट दो, तो इसलिए देविका इसका हेयर को पूरा काट के छोटा कर देगी गाइस। देखिए और देविका अच्छा से हेयर काट देती है गाइस। और उसके बाद अभी हम लोग खाना खा लिए थे गाइस, खाना खा के बैठ के टीवी देख रहे थे हम लोग। और टीवी देखे उसके बाद यहाँ पे मिष्टी और देविका <laughs> बदमाशी कर रही है, मारपीट कर रही है, क्योंकि अभी देविका लेके जा रही है मिष्टी को हेयर कटिंग करने के लिए। देखिए उसका हेयर को नहा ली थी सुबह गाइस, फिर भी उसका हेयर को भी भिजा करके फिर उसका हेयर को उसको अच्छा से देके झाड़ के और उसका काट देगी। इतना लंबा हो गया था उसको अभी एकदम आधा कर देगी गैस, क्योंकि ज़्यादा छोटा करने से भी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि फिर ज़्यादा छोटा रहेगा तो चूल भी नहीं बंधेगा, चूल एनी टाइम खोल के रखना पड़ेगा गाइस। इसीलिए इतना छोटा करेंगे जैसे खोल के भी रख सकेगी और एक पोनी भी बाँध दूँगी तो अच्छा लगेगा गाइस। और क्या चूल तो फिर बाद में भी बड़ा हो जाएगा, और अभी छोटी है तो ज़्यादा लंबा चूल भी अच्छा नहीं है। देखिए गाइस इतना कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। और अब ये गीला है तो ऐसा लग रहा है, और उसका सूख के जाने के बाद बहुत अच्छा लग रहा था गाइस। और यहाँ दीदी जितना बाज़ार लेके आई थी सब उसको अच्छे से बाज़ार को सब डब्बे में संभाल दे रही थी, सबको डाल दे रही थी अलग अलग सबको। और यहाँ पे मम्मी बैठ के काम कर रही थी। और यहाँ देविका का हेयर कटिंग भी हो गया गाइस। मिष्टी का बहुत सुंदर से हेयर काट दी, देखिए गाइस कितना अच्छा लग रही है मिष्टी हेयर सूख जाने के बाद। और उसके बाद यहाँ पे दीदी ठेकुआ के लिए लगा रही है मैदा सूजी का, मतलब मिलाएगी अभी बैठ करके मैदा सूजी, और इसमें ऑयल डाल दिए मम्मी अच्छे से हाथों से मिला के। फिर उसके बाद इसमें हल्का सा चीनी पानी, चीनी पानी से ही ऐड करेगी, पानी नहीं डालती है, चीनी ही पानी जो है वही ऐड करेगी। और यहाँ देखिए गाइस अच्छे से दीदी लगा दी थी ठेकुआ का आटा। तो उसके बाद में गाइस ठेकुआ का संचा मैं लाना भूल गई थी, इसीलिए <laughs> डिज़ाइन किसमें मतलब किसमें बनाते तो इसमें ही हम लोग करके कर दे रहे थे। और बहुत अच्छा से हुआ इसमें। और मम्मी, मिष्टी और मैं, हम लोग तीनों मिलके कर रहे थे। दीदी आटा लगा दी थी और उसका दीदी घर का झाड़ू लगाने चली गई थी गाइस। तब तक हम लोग यहाँ सब बना ले रहे हैं। और दीदी उसका झाड़ू लगाने के बाद ठेकुआ को छानेगी किचन में, और देविका भी छान रही है अभी, फिर उसका दीदी छान देगी। देखिएगा जितना छन गया है और बहुत क्रिस्पी बहुत टेस्टी बना था। और देविका यहाँ पूजा का बर्तन धो रही है, क्योंकि करते करते शाम हो गया था गाइस, साढ़े पाँच हो गया था। तो अभी पूजा का भी समय हो गया शाम का। तो यहाँ पत्ता गोभी और आलू का भाजी बनाएगी दीदी।
तो वो भी काट के रखी है अभी। एक तरफ ठेकुआ होगा और एक तरफ सब्ज़ी भी बना लेगी, क्योंकि फिर हम लोग को निकलना है गाइस। हम लोग आठ बजे तक निकल जाएंगे घर के लिए, क्योंकि मिष्टी का कल स्कूल है। तो यहाँ पे देखिए मिष्टी और ये मेरे मझले वाले भैया का लड़का है जो कल जा रहा है, उस वही सब बना रहे, इसलिए मम्मी बना रही है, क्योंकि कल ये जाएगा तो सब लेके पैक करके देना होगा भैया लोग के लिए। तो यहाँ पे देवी का पूजा का सब तैयारी कर रही है, पूजा करना है अभी। तो गाइस देखिए ठेकुआ बन गया था, तो यहाँ आलू भून रही है, आलू भून जाएगा उसके बाद ये पत्ता गोभी डाल देगी दीदी, पत्ता गोभी का सब्ज़ी और हम लोग के लिए रोटी और पराठा बनेगा। तो गाइस देखिए यहाँ सब्ज़ी भी होने वाला, थोड़ा सा और होगा। उसके बाद यहाँ पे मैं दीदी आटा भी लगा दी है रोटी के लिए। और यहाँ चाय एक तरफ मैं चढ़ा दी हूँ, चाय शाम हो गया तो सबको चाय चाहिए, तो अभी चाय भी पी लेंगे हम लोग। और उसके बाद खाना जब बन जाएगा तो पैक करके हम लोग आठ बजे तक निकल जाएंगे, क्योंकि हम लोग के यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है घर गाइस, ऑटो से या बस से जाने से आधा घंटा लगता है। तो आठ बजे निकलेंगे तो हम लोग पहुँच जाएंगे। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ चाय निकाल के हम लोग पी रहे हैं। आइए गाइस आप लोग भी चाय पी लीजिए हमारे साथ। उसके बाद अब अभी हम लोग थोड़ा देर में गाइस देखिए मैं रेडी हो गई हूँ, मिष्टी भी रेडी हो गई। अब हम लोग अपने घर जा रहे हैं गाइस। तो दोस्तों अगर आप सबको मेरा आज का ब्लॉग थोड़ा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिए गाइस। अब प्लीज़ सपोर्ट करिए दोस्तों मेरे चैनल को, आप लोग सपोर्ट करते हैं तो अच्छा लगता है गाइस। अब प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर किया करिए। Bye bye.